अभी मैं छुट्टी पर अपने स्कूल से बहुत दूर घर पर हूँ और उस समय एक बहुत बड़ा अपडेट CISCE का आता है जो कि सभी स्कूल ICSE एंड ISC पर लागू होते हैं। क्या वह अपडेट है और वह जानना क्यों ज़रूरी है? इतनी बड़ी बात बोली गई है। उससे पहले मैं एक क्लिप है जो कि यहाँ पर शेयर कर दे रहा हूँ और इसको संज्ञान लेते हुए जैसा कि हमारे स्कूल के प्रिंसिपल ने बताया, और यह बात सभी स्टूडेंट को, टीचर्स को और स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन को भी जाननी चाहिए। देर सवेर उनको भी पता लग ही जाएगा। आज तो संडे है, कल मंडे हो जाएगा और सैटरडे के इवनिंग में ही यह बात कह दी गई। कहा गया कि स्टूडेंट के एडमिट कार्ड को किसी भी कीमत पर नहीं रोका जा सकता। हॉल टिकट हो या स्टूडेंट के होम सेंटर होंगे, जिस स्कूल में वो दो साल, चार साल, पाँच साल, दस साल पढ़ा है, या फिर वो स्टूडेंट जिसने केवल दो साल ही बोर्ड के एग्जामिनेशन के क्लास में, जैसे क्लास नाइन्थ में एडमिशन या क्लास टेंथ में परीक्षा दिया, क्योंकि हॉल टिकट के रोकने के पीछे अगर आप बताते हैं कि प्री बोर्ड में फेल कर गया है तो इसका कोई लॉजिक नहीं बनता है। प्री बोर्ड में फेल कर गया तो क्लास सिक्स से लेकर टेंथ तक प्री बोर्ड तक पहुंचने तक कैसे पास करता रहा या स्कूल उसको कैसे प्रमोट करता रहा, एक रीजन हुआ। दूसरा रीजन है कि स्टूडेंट के हॉल टिकट को फ़ी कलेक्शन के नाम पर, फ़ी मतलब होता है कि स्टूडेंट को अच्छी तरह से मालूम होना चाहिए कि वो मंथली फ़ी जो क्वार्टरली फ़ी है पे करते हैं, लेकिन अगर स्टूडेंट या उसके पेरेंट्स है फ़ी पे नहीं कर पा रहे हैं तो उसको भी आप सो एंड सो मानते हुए किसी तरह के एक एमिएबल सिचुएशन को बना के फ़ी पे का बहाना न बनाते हुए एडमिट कार्ड को दे देने हैं। थर्ड और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि किसी भी कारण से स्टूडेंट को हरास करते हुए मेंटली या फिजिकली उसके फी कलेक्शन या फिर अन्य सारे रीजन हो जाते हैं, बहुत सारे रीजन हो जाते हैं जिसमें कि कुछ स्टूडेंट बैड बिहेवियर के आधार पर, तो आप उसको उसके एडमिट कार्ड को दे दें और जारी करना सभी स्कूलों की और क्लास टीचरों की जिम्मेवारी है। स्कूल क्या कर रहे हैं कि यह बात क्लास टीचर पर फेंक दे रहे हैं कि स्कूल का क्लास टीचर कहता है या सब्जेक्ट टीचर का रिकमेंडेशन है, तो सब्जेक्ट टीचर ऐसे में लीगली फंस जाएंगे। स्टूडेंट के एडमिट कार्ड को then and there issue करने की बात CISCE ने कही है और इसमें किसी तरह की कोई कोताही होने के कंडीशन में ट्रैप में कौन फंसेंगे? सबसे पहला तो क्लास टीचर, दूसरा सब्जेक्ट टीचर और तीसरा स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन एट लास्ट फंसेगा। लेकिन स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन जिस तरह से इन्फ्लुएंशियल है उसके फंसने की दर कम होगी, इसलिए स्टूडेंट अपने एडमिट कार्ड या हॉल टिकट को स्कूल से जाके आसानी से वसूल ले ले ले। हाँ, जो फी की बात होती है जिसको वो लेट पे करना चाहता है या फिर उसके कुछ प्रॉब्लम्स हैं, इकोनॉमिक हो सकते हैं, सोशल हो सकते हैं, मेंटल हो सकते हैं, या प्री बोर्ड के एग्जामिनेशन में, या फिर अटेंडेंस के आधार पर भी आप उसको हॉल टिकट को देने से किसी तरह से नहीं रोक सकते। एक टाइम पीरियड होगा, क्योंकि स्टूडेंट के सिर्फ बोर्ड एग्जामिनेशन देने से ही मतलब नहीं है, रिजल्ट निकलने तक वो पूरी तरह से पेरेंट्स, स्टूडेंट और उनके जो भी परफॉर्मेंस है जिम्मेवार होगा। तो उस कंडीशन में आपको यानी कि स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन को, टीचर को इस बात के लिए अच्छी तरह से जानकार और सजग रहने होंगे। तो आप इतनी बड़ी और इम्पोर्टेंट बात वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और सभी के साथ। तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब करना याद रखें।